बच्चों, साझेदारी व्यवसाय के लेखांकन के अंतर्गत हमने देखा कि किस प्रकार हम साझेदारी अधिनियम 1932 के सिद्धांतों का, उनमें जो धाराएँ दी गई हैं उनका पालन करते हुए साझेदारी व्यवसाय के लेखे तैयार करते हैं। हमने देखा कि ख्याति की गणना किस प्रकार की जाती है, नए लाभ हानि विभाजन अनुपातों की गणना किस प्रकार की जाती है। ख्याति के जो सामान्य सिद्धांत होते हैं उनके अंतर्गत हमने ये भी देखा कि किस किस प्रकार के खातों का बनाया जाना जरूरी है। लाभ हानि नियोजन खाते के बारे में हमने जाना। साथ ही हमने देखा कि स्टेप बाय स्टेप हम साझेदारी की पूरी प्रक्रिया की ओर बढ़ रहे हैं। हमने देखा कि जब कोई नया साझेदार व्यवसाय में प्रवेश करता है तो किस प्रकार हम उसका लेखांकन करते हैं। अब जबकि एक नया साझेदार जब साझेदारी व्यवसाय में प्रवेश करता है तो पहले के जो साझेदार होते हैं उनका जो रेशियो होता है या हम कह सकते हैं कि लाभ हानि विभाजन अनुपात होता है वो परिवर्तित हो जाता है। और वहाँ हमने देखा कि किस प्रकार हम नए लाभ हानि विभाजन अनुपात की गणना करते हैं और उसके बाद हम विभिन्न प्रकार के खातों का निर्माण करते हैं। तो जिस तरह से किसी साझेदार के प्रवेश के साथ ही जो साझेदारी की पूरे लेखांकन की प्रक्रिया होती है उसमें परिवर्तन आता है, बिल्कुल उसी तरह अगर कोई साझेदार साझेदारी व्यवसाय से निकल जाए, चला जाए या हम कह सकते हैं कि निवृत्त हो जाए या फिर किसी साझेदार की मृत्यु हो जाए, दोनों ही कंडीशन में वो फर्म से अलग हो जाता है। तो बिल्कुल इसी तरह जब एक साझेदार फर्म से निवृत्त हो जाता है, निकल जाता है, चला जाता है, तो शेष जो साझेदार रहते हैं उनका जो रेशियो होता है या पहले वो जिस अनुपात में लाभ हानि विभाजन करते थे उसमें परिवर्तन आ जाता है। साथ ही साथ विभिन्न प्रकार के लेखे करके हम ये भी कैलकुलेट करते हैं कि जो साझेदार चला गया, निवृत्त हो गया या अगर किसी साझेदार की मृत्यु हो गई तो उसके उत्तराधिकारी को कितनी राशि का भुगतान हमको फर्म से करना है। तो बहुत सारे प्रकार के हम लेखे साझेदारी की निवृत्ति और मृत्यु के अंतर देखेंगे। हमारा आज का चैप्टर है साझेदारों की निवृत्ति और मृत्यु। तो आइए सबसे पहले देखते हैं कि साझेदारी की निवृत्ति और मृत्यु वाला जो ये चैप्टर है इसमें किन किन शब्दावली का प्रयोग हम करेंगे।
यहाँ हम देखेंगे साझेदारों का अवकाश ग्रहण, यानी कौन-कौन से वो स्थिति होती है जब एक साझेदार फर्म से अवकाश ले लेता है। दूसरा हम देखेंगे साझेदार का निष्कासन, उसको निकाल दिया जाए फर्म से। अगर कोई साझेदार साझेदारी संलेख के विरुद्ध कोई कार्य करता है, पिछले अध्यायों में हमने साझेदारी संलेख, उसके महत्व, उसकी विशेषताओं और उनमें उल्लिखित बातों के बारे में विस्तार से जाना। तो अगर कोई साझेदार साझेदारी संलेख के अगेंस्ट, उसके विपरीत जाकर अगर वो कार्य करता है तो अन्य साझेदार चाहे तो उस साझेदार को फर्म से निष्कासित कर सकते हैं। तीसरा यहाँ पर आएगा साझेदार की मृत्यु, यानी किसी साझेदार की आकस्मिक मृत्यु हो जाने के कारण उसका हिस्सा साझेदारी से हट जाए। चौथा हम बात करेंगे यहाँ पर लाभ हानि अनुपात की और दूसरी प्राप्ति अनुपात की। जैसे कि मैंने बताया कि प्रवेश के समय जिस प्रकार साझेदारों का अनुपात परिवर्तित होता है, बिल्कुल उसी तरह निवृत्ति के बाद भी जो बचे हुए साझेदार होते हैं फर्म में, उनका अनुपात जो होता है वो परिवर्तित हो जाता है। तो यहाँ पर हम इस लाभ हानि अनुपात या प्राप्ति अनुपात को आ, कई भागों में अलग-अलग बांटकर अध्ययन करेंगे। जैसे हम प्राप्ति अनुपात की कैलकुलेशन करेंगे, जिससे ये पता चलेगा कि कंपनी का गेनिंग रेशियो क्या था। दूसरा हम ये देखेंगे कि जो अगर आ, कोई व्यक्ति, अगर किसी साझेदार की मृत्यु हो जाती है तो उसको जो देय राशि की गणना होती, जो देय राशि होती है वो उसके कानूनी उत्तराधिकारी को दी जाती है, तो उसको कितनी राशि वहाँ पे पे करनी है उसके बारे में हम देखेंगे। और अगर संयुक्त बीमा पॉलिसी है, हम आगे आने वाले प्रश्नों में देखेंगे कि कई बार जो पार्टनर होते हैं, साझेदार होते हैं, वो एक संयुक्त जीवन बीमा पॉलिसी लिए रहते हैं, जिनमें उन जितने भी फर्म के साझेदार होते हैं उन सबका संयुक्त रूप से उनकी भागीदारी होती है। तो इसमें से उस भाग को हम अलग करने की कोशिश करेंगे जो निवृत्त हुए या जिस साझेदार की मृत्यु हो गई है उसके हिस्से का था। तो कुछ इस तरह के बात, इस तरह के बिंदुओं का हम अध्ययन इस पूरे अध्याय के अंतर्गत करेंगे। अब अगर हम बात करें कि साझेदारी, साझेदार का अवकाश ग्रहण क्या है, तो साझेदारों के अवकाश ग्रहण के अंतर्गत वो सभी स्थितियाँ आएँगी जब वो साझेदार फर्म को छोड़ देगा या फर्म से पृथक हो जाएगा। फर्म से कोई साझेदार कई बिंदुओं के, कई कंडीशन में, कई स्थितियों में पृथक होता है। आगे हम देखेंगे कि कौन-कौन सी वे स्थितियाँ होती है जब एक साझेदार फर्म से पृथक हो जाता है।
यहाँ पर अगर हम तीन प्रकार के दशाओं का अध्ययन करें तो ये भारतीय साझेदारी अधिनियम 1932 की धारा एक के अंतर्गत दी गई स्थितियाँ हैं। जैसे पहली स्थिति ये कहती है कि शेष सभी साझेदारों के सहमत हो जाने पर। अगर फर्म में तीन या चार साझेदार हैं तो उनको अगर ऐसा लगता है कि कोई एक ऐसा साझेदार है जिसको किसी भी कारण से फर्म में नहीं रखना चाहिए, वो सभी साझेदार सहमत अगर हो जाते हैं तो किसी एक साझेदार को फर्म से अलग कर सकते हैं। दूसरी बात यहाँ पर हो सकती है कि इस साझेदारी के स्पष्ट ठहराव के द्वारा। हमने पहले भी देखा कि वास्तव में साझेदारी जो है वो एक ठहराव है, एक समझौता है, जिसे हम बोलते हैं कॉन्ट्रैक्ट है। तो अगर किसी समझौता विशेष को लेकर किसी साझेदारी की स्थापना की गई है तो वैसे ही एक समझौता करके उस साझेदारी को समाप्त भी किया जा सकता है। तीसरे बिंदु को हम देखें तो जब साझेदारी ऐच्छिक होती है, हमने साझेदारी के प्रकार के बारे में जाना था कि साझेदारी ऐच्छिक भी होती है। जब साझेदार अपनी इच्छा से साझेदारी फर्म में भाग लेता है तो जब वो चाहे तो अपनी इच्छा से, लेकिन लिखित में एक सूचना देकर फर्म से पृथक हो सकता है। तो ये तो थी वो कंडीशन जब एक साझेदार फर्म से निवृत्त हो जाता है। अब आइए देखते हैं कि कारण क्या है, क्यों ऐसे होता है जब साझेदारी का, साझेदारी फर्म का कोई साझेदार फर्म से पृथक होता है। तो कारण की अगर हम बात करें तो सबसे पहला कारण जो है वो उसकी इच्छा। जैसे कि हमने जाना कि जो ऐच्छिक साझेदारी होती है वो जो साझेदार होता है उसकी इच्छा से वो फर्म में आता है, तो अगर वो चाहे तो अपनी इच्छा से फर्म से पृथक हो सकता है। दूसरा कारण अगर हम देखें तो वो है वृद्धावस्था के कारण। उसकी अगर कोई ऐसी अवस्था वहाँ तक वो पहुँच चुका है कि वो काम को नहीं कर पा रहा है या शारीरिक रूप से अपने आप को असमर्थ समझता है, तो वो अपने कारण को लिखित रूप में देकर फर्म से पृथक हो सकता है। तीसरे अगर हम इसके कारण की बात करें तो अस्वस्थता के कारण, अगर वो लंबे समय से अस्वस्थ है, काफ़ी अस्वस्थ है, वो काम वो नहीं कर पा रहा है साझेदारी फर्म का जो उसके हिस्से का कार्य था, तो वो अपने अस्वस्थता को कारण बताते हुए लिखित में सूचना देकर फर्म से पृथक हो सकता है। अगले अगर हम इसके कारण की बात करें तो मतभेद भी एक महत्वपूर्ण कारण है। कई बार क्या होता है कि बहुत सारे साझेदारी संलेख में नियमों सिद्धांतों का उल्लेख तो कर दिया जाता है, वास्तव में साझेदारी संलेख का निर्माण ही इसलिए किया जाता है कि भविष्य में आगे चलकर फर्म में किसी प्रकार का मतभेद उत्पन्न ना हो, लेकिन फिर भी कभी ना कभी ऐसी स्थिति बनती है कि साझेदारों में आपस में मतभेद उत्पन्न हो जाता है। तो अगर ऐसा कोई मतभेद उत्पन्न हो जाता है तो कोई साझेदार अगर चाहे तो वो फर्म से पृथक हो सकता है।
अगला बिंदु इसका हो सकता है कि अगर कोई साझेदार किसी अन्य काम को करना चाहे, जिस साझेदारी फर्म में है उसको वहाँ पे इंटरेस्ट नहीं आ रहा है, वो नहीं करना चाहता, तो फिर वो अन्य किसी कार्य के लिए साझेदारी फर्म से पृथक हो सकता है। इसके अलावा बहुत से और छोटे मोटे ऐसे बहुत सारे कारण हैं जिसके कारण एक साझेदार फर्म से पृथक हो सकता है। जैसे कि हम कह सकते हैं कि अगर फर्म के जो साझेदार हैं उनमें से कोई एक साझेदार जो फर्म के कानून सम्मत जो कार्य हैं, जो लीगली जो काम करना चाहिए वैसा नहीं कर रहा है, कुछ इलीगल काम वो कर रहा है, तो फर्म के जो साझेदार हैं वो चाहे तो उसको फर्म से हटा सकते हैं, पृथक कर सकते हैं। दूसरा, अगर फर्म को कई वर्षों से हानि हो रही है और किसी एक साझेदार की ऐसी आर्थिक स्थिति नहीं है कि लगातार वो इस तरह की हानि को वहन करता रहे, तो अगर वो चाहे तो फर्म से वो पृथक हो सकता है। ठीक इसी तरह अगर कोई साझेदार पागलपन या दिवालिया की स्थिति में हो तो तो भी वो फर्म से पृथक हो सकता है। साथ ही यह भी कहा जा सकता है कि अगर वो परमानेंट कहीं दूसरी जगह शिफ्ट हो जाए, घर बदल दे, उसका एड्रेस चेंज हो जाता है, वो कहीं और शिफ्ट हो जाता है किसी भी कारण की वजह से, और वो साझेदारों के साथ काम कर पाने में असमर्थ रहता है, तो उस कंडीशन में भी वो लिखित सूचना देकर फर्म से पृथक हो सकता है। ऐसे बहुत से छोटे बड़े कारण होते हैं जिसके कारण जब कोई साझेदार जो उनके फर्म होती है साझेदारों के साथ काम कर पाने में अपने आप को असमर्थ समझता है, तो वो एक लिखित सूचना देकर फर्म से पृथक हो सकता है। तो ये तो थी साझेदारों के फर्म से अलग होने, पृथक होने या जिसे हम कह सकते हैं कि निवृत्त हो जाने के कारण। अब किसी एक साझेदार के फर्म से अलग हो जाने के बाद उस फर्म की वैधानिक स्थिति क्या रह जाती है, आइए देखते हैं। फर्म की वैधानिक स्थिति की अगर हम बात करें तो हम देखते हैं कि जब साझेदार का एक किसी एक साझेदार का अवकाश ग्रहण हो जाता है तो वो जो साझेदार है अब वो वास्तव में उस फर्म का साझेदार तो नहीं रह जाता, लेकिन शेष जो साझेदार हैं उनका साझेदारी व्यवसाय जो होता है वो सतत जारी रहता है। दूसरा हम ये कह सकते हैं कि जो रिटायर होने वाला, निवृत्त वाला होने वाला जो साझेदार है उसके दायित्व को जो बचे हुए साझेदार हैं वो एक निश्चित अनुपात में ले लेते हैं और उसके बाद जो निवृत्त होने वाला साझेदार है वो तो अपने दायित्व से पृथक हो जाता है, लेकिन जो बचे हुए साझेदार हैं उनका जो दायित्व निर्वहन का जो अनुपात होता है वो परिवर्तित हो जाता है। वैसे ही इसकी हम वैधानिक स्थिति की अगर हम बात करें तो हम देखते हैं कि जो शेष साझेदार रहते हैं उनका जो लाभ हानि विभाजन अनुपात होता है वो भी पहले की अपेक्षा, यानी कि जब साझेदार कोई निवृत्त होकर चला जाता है तो उसके बाद उसमें भी काफ़ी परिवर्तन आ जाता है।
अब अगर हम बात करें किसी साझेदार की मृत्यु की, तो हम अगर लेखों के अंतर्गत बात करें तो हम देखते हैं कि किसी साझेदार के रिटायर हो जाने पर या उसकी मृत्यु हो जाने पर जो हम लेखे करते हैं उनमें बहुत ज़्यादा अंतर नहीं रहता है। जब अगर कोई साझेदार निवृत्त हो रहा है तो उसको देय राशि की जो देय जो राशि होती है वो उसके, उसको खुद दे दी जाती है और अगर किसी साझेदार की मृत्यु हो गई है तो उसको जो देय राशि उसके हिस्से की जो ड्यू अमाउंट बचती है वो उसके उत्तराधिकारी को दे दी जाती है। यानी यहाँ पर कुल मिलाकर बात ये आती है कि निवृत्त होने वाले साझेदार को कितनी राशि दी जाए और जिस साझेदार की मृत्यु हो गई है उसके उत्तराधिकारी को कितनी राशि का भुगतान किया जाए। तो इसकी कैलकुलेशन करने के लिए हमको बहुत सारे लेखे जोखे करने पड़ते हैं। यानी यहाँ पर हमको उत्तराधिकारी को देय राशि की गणना या निवृत्त साझेदार की देय राशि की गणना के साथ साथ जो शेष साझेदार हैं उनके लाभ हानि अनुपात में क्या परिवर्तन आया है, इस सब की कैलकुलेशन के लिए आइए देखते हैं कि कौन-कौन से लेखे हमको करने पड़ते हैं। यहाँ हम सबसे पहले जो गणना करते हैं वो है लाभ हानि विभाजन अनुपात एवं प्राप्ति अनुपात की। जैसे कि हमने साझेदारों के प्रवेश में देखा था कि जब एक नया साझेदार फर्म में आता है तो पहले से जो साझेदार रहते हैं उनका लाभ हानि विभाजन अनुपात चेंज हो जाता है, परिवर्तित हो जाता है। बिल्कुल उसी तरह अगर कोई साझेदार फर्म से चला गया तो बचे हुए साझेदारों का लाभ हानि विभाजन अनुपात भी परिवर्तित हो जाता है। तो परिवर्तित होके वो नया अनुपात क्या हुआ इसकी कैलकुलेशन हमको करनी होती है। दूसरा, हमको यहाँ पे ख्याति का लेखांकन करना होता है, क्योंकि फर्म की ख्याति उस दिन तक जब तक वो साझेदार था जिसने अवकाश ग्रहण किया कितनी थी ये जान लेना भी जरूरी है, क्योंकि उस ख्याति में रिटायर होने वाले या जिसने जिसकी मृत्यु हो गई उस साझेदार का भी हिस्सा उस ख्याति में रहता है। तो यहाँ पर ख्याति की कैलकुलेशन करनी भी जरूरी हो जाती है। तीसरा आता है अवितरित लाभ संचय या कोष की जो अमाउंट रहती है, जिसको अभी तक हम आ, सिर्फ कोष में ही डाल के रखे रहते हैं, कोई कैलकुलेशन उसको हम नहीं किए रहते हैं, लेकिन यहाँ पे निवृत्ति या मृत्यु की दशा में एक बार हमको उसको देखना पड़ता है कि वास्तव में उस संचय या कोष में कितनी धनराशि जमा है। उसके बाद हमको बनाना है साझेदारों का पुनर्मूल्यांकन खाता। साझेदारों के पुनर्मूल्यांकन खाते के अंतर्गत हम संपत्ति और दायित्व का मूल्यांकन करके ये देखते हैं कि सभी साझेदारों के हिस्से में अब तक कितनी कितनी राशि, कितना कितना लाभ या हानि का वितरण हो रहा है। उसके बाद एक महत्वपूर्ण खाता, जो महत्वपूर्ण एक गणना होती है वो होती है निवृत्त साझेदार को देय राशि की गणना। तो इन्हीं लेखों के द्वारा हम जो रिटायर होने वाला है, जो मृत साझेदार है, उसको कितनी राशि, उसके उत्तराधिकारी को या निवृत्त साझेदार को कितनी राशि हमको देनी है, इन्हीं लेखों के माध्यम से हम उसकी कैलकुलेशन करते हैं।
अगला जो हमको करना होता है वो पूंजी का समायोजन होता है। तो इस पूरे अध्याय में हम ये जो सारी कैलकुलेशन होती है, ये सारे महत्वपूर्ण कैलकुलेशन को हम क्रमबद्ध तरीके से करेंगे। सबसे पहले आइए देखते हैं कि एक साझेदार के निवृत्त हो जाने पर या मृत्यु हो जाने पर जो लाभ हानि विभाजन अनुपात या प्राप्ति अनुपात की गणना की जाती है, वो किस तरह से की जाती है। तो यहाँ पर जब नया लाभ हानि विभाजन अनुपात या प्राप्ति अनुपात की गणना की बात आती है तो कुछ विशेष बिंदुओं या कुछ विशेष जो पॉइंट्स होते हैं उनके आधार पर या स्थितियों के आधार पर जो कैलकुलेशन होती है वो अलग-अलग होती है। कौन-कौन सी दशाएँ होती है, कैसी-कैसी स्थितियाँ होती है, आइए देखते हैं। पहली दशा की अगर हम बात करें तो वो होती है कि जब शेष साझेदार अवकाश ग्रहण करने वाले साझेदार का हिस्सा उसी अनुपात में प्राप्त करते हैं जैसे कि वो पहले प्राप्त करते थे, तो ये है फर्स्ट कंडीशन। सेकंड कंडीशन की अगर हम बात करें तो जब अवकाश ग्रहण करने वाला साझे, जब अवकाश ग्रहण करने वाले साझेदार का हिस्सा पुराने साझेदार एक निर्दिष्ट अनुपात में प्राप्त करें, यानी प्रश्न पे डिपेंड करता है कि वो किस अनुपात में दिया हुआ है वहां पे, तो उसके अकॉर्डिंग ही हमको कैलकुलेशन वहां पर करनी है। तीसरा बिंदु यह आता है कि जब अवकाश ग्रहण करने वाले साझेदार का हिस्सा सभी में से कोई एक साझेदार अकेला ही क्रय कर लेता है, यानी उसको सारा का सारा उत्तरदायित्व तो वो साझेदार अकेला ही ले लेता है। चौथी स्थिति ये बनती है कि जब शेष साझेदारों को एक नया अनुपात दे दिया जाए, नया अनुपात अगर उनका दिया हो तो उस समय हम क्या कैलकुलेशन करेंगे। तो ये चार दशाएं जो होती है, इन चारों दशाओं को हम क्रमबद्ध रूप से उदाहरण के साथ हम इनका अध्ययन करेंगे। तो आइए सबसे पहले हम देखते हैं पहली कंडीशन, यानी कि जब एक जो शेष साझेदार हैं उनका जो साझेदारी में लाभ का हिस्सा होता है वो उसी अनुपात में प्राप्त करेंगे जैसा कि वो पहले प्राप्त करते थे। एक उदाहरण से देखेंगे इसको।
ए, बी और सी साझेदार हैं जिनका लाभ विभाजन अनुपात तीन अनुपात दो अनुपात एक है। शेष साझेदार के नए लाभ अनुपात की गणना कीजिए। यदि ए अवकाश ग्रहण करे, यदि बी अवकाश ग्रहण करे, यदि सी अवकाश ग्रहण करे। यहाँ पर साझेदारों के अनुपात तीन अनुपात दो अनुपात एक दिए हुए हैं। यहाँ हमें पहले कंडीशन में जब शेष साझेदार अवकाश ग्रहण करने वाले साझेदार का हिस्सा उसी अनुपात में प्राप्त करे जो वह पहले से प्राप्त करते थे, इस कंडीशन में हमको यहाँ पर नए लाभ हानि विभाजन अनुपात की गणना करनी है। पहले कंडीशन में जब केवल ए अवकाश ग्रहण करता है और बी और सी फर्म में रह जाते हैं, उस कंडीशन में हम सबसे पहले देखेंगे कि पुराना लाभ हानि विभाजन अनुपात क्या था, तीन अनुपात दो अनुपात एक।
अब क्योंकि ए अवकाश ग्रहण कर लेता है तो बी और सी का जो नया अनुपात होगा वो हो जाएगा ए को अगर हम हटा दें तो दो अनुपात एक, यानी कि इसे हम दो बटे तीन और एक बटे तीन भी कह सकते हैं। ये इनका नया लाभ हानि विभाजन अनुपात हो जाएगा। दूसरी कंडीशन में अगर बी फर्म से अवकाश ग्रहण करता है तो उस कंडीशन में हम यहाँ पर देख रहे हैं कि जो इनका लाभ हानि विभाजन अनुपात था तीन अनुपात दो अनुपात एक, इसमें से अगर बी का हिस्सा हटा दिया जाए क्योंकि वो अवकाश ग्रहण करता है तो नया लाभ हानि विभाजन अनुपात जो हो जाएगा वो हो जाएगा तीन अनुपात एक, या जिसे हम तीन बटे चार और एक बटे चार भी कह सकते हैं। अब तीसरी कंडीशन यानी कि अगर सी अवकाश ग्रहण करता है तो हम देखते हैं कि यहाँ पर जो लाभ हानि विभाजन अनुपात था वो था तीन अनुपात दो अनुपात एक। अब यहाँ पर अगर हम सी का हिस्सा हटा दें तो हम देखते हैं कि ए और बी का नया लाभ हानि विभाजन अनुपात तीन अनुपात दो यानी कि तीन बटे पांच और दो बटे पांच हो जाएगा।